जय जीमूतवाहन भगवान जी। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको जितिया, जिसे हम जीवित्पुत्रिका व्रत भी कहते हैं, घर जितिया भी कहते हैं, कहीं पर जितिया भी कहा जाता है, इसकी तीन पौराणिक कथाएं सुनाऊंगी। इन कथाओं को सुने बिना, पढ़े बिना हमारा व्रत अधूरा माना जाता है। इस व्रत पूजन में पूजा पूर्ण करने के बाद में कथा जरूर सुने। तो जब हम कथा सुनते हैं तो कथा सुनते समय एक जल का लोटा पास में भर के रखा जाता है। कभी भी खाली हाथ कथा नहीं पढ़ी सुनी जाती है। तो हाथ में आप कुछ अक्षत पुष्प लेकर के या फिर भीगे हुए काले चने लेकर के, फूल लेकर के आप कथा सुने। कथा सुनते समय हुंकारे जरूर भरें। तो सबसे पहले कमेंट बॉक्स में जीमूतवाहन भगवान जी की जय आप जल्दी से लिख दीजिए फ्रेंड्स। आइए कथा हम शुरू करते हैं। देखिए, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जितिया व्रत कथा पढ़ने से, सुनने से संतान को दीर्घायु, अच्छा स्वास्थ्य, सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। इसलिए इस व्रत पूजन में हमें जीमूतवाहन भगवान की कथा जरूर सुननी चाहिए। तो ये हमारी कथा पहली है, इसमें हम जीमूतवाहन जी की कथा सुनाएंगे। तो देखिए, जितिया व्रत की कथा गंधर्व के राजकुमार जीमूतवाहन से जुड़ी हुई है। वृद्धावस्था में जीमूतवाहन के पिता अपना सारा राजपाट सौंप करके वानप्रस्थ आश्रम में चले जाते हैं, लेकिन जीमूत की राजा बनने की कोई दिलचस्पी नहीं थी। ऐसे में वह अपने साम्राज्य को अपने भाइयों को देकर अपने पिता की सेवा करने के लिए जंगल में चले गए। जंगल में मलयवती नाम की एक राज कन्या से उनका विवाह हो जाता है। एक दिन जंगल में जीमूतवाहन को एक बूढ़ी महिला रोती नजर आई। जीमूतवाहन उस महिला से उसके रोने का कारण पूछते हैं, तब वो बताती है कि मैं नागवंश की स्त्री हूँ और मेरा एक ही बेटा है, जिसके बिना मेरे जीवन की कल्पना भी नहीं मैं कर सकती हूँ। और नाग ने पक्षियों के राजा गरुड़ को रोजाना खाने के लिए नाग सौंपने की प्रतिज्ञा दे रखी है। रोजाना दिए जाने वाले बलि के क्रम में आज मेरे बेटे शंखचूड़ की बारी है। तब जीमूतवाहन ने महिला से कहा कि आप घबराइए मत, मैं आपके बेटे की अवश्य ही रक्षा करूंगा। आज उसकी जगह मैं खुद की बलि देने जाऊंगा। इसके बाद जीमूतवाहन ने शंखचूड़ से लाल कपड़ा लिया और बलि देने के लिए शिला पर लेट गए। इसके बाद जब गरुड़ आए तो वो लाल ढके कपड़े में जीमूतवाहन को दबाकर पहाड़ की ऊंचाई पर ले गए। अपनी चोंच में दबे जीव को रोता देखकर गरुड़ हैरान हो गए। तब गरुड़ ने जीमूतवाहन से पूछा कि आप कौन हैं? जीमूतवाहन ने उन्हें सारी बातें बता दी। गरुड़ जीमूतवाहन की बहादुरी से बेहद प्रसन्न हुए और तब उन्होंने उन्हें जीवन दान तो दे ही दिया, साथ ही आगे से नागों की बलि ना लेने की भी प्रतिज्ञा ली। कहते हैं कि इसी के बाद से बेटे की रक्षा के लिए जीमूतवाहन की पूजा करने की परंपरा शुरू हुई। तो बोलिए जीमूतवाहन भगवान की जय। इस व्रत पूजन में एक कथ, कथा कही जाती है चिल्लो और सियारन की। एक समय की बात है, एक चील और एक सियारन नर्मदा नदी के पास एक जंगल में रहा करते थे। दोनों ने वहां कुछ महिलाओं को व्रत पूजन करते देखा और खुद भी ये व्रत रखने का संकल्प लिया। इस उपवास के दौरान सियारन को भूख बर्दाश्त नहीं हुई, इसलिए उसने चुपके से भोजन कर लिया। दूसरी ओर चील ने विधि विधान से इस व्रत को पूरा किया। अगले जन्म में चील और सियारन दोनों राजकुमारी बनकर के सगी बहनें हुई, जिसमें सियारन बड़ी बहन थी और चिल्लो छोटी बहन थी। दोनों बहनों की शादी हो गई, लेकिन सियारन रानी के जो भी बच्चे होते वो मर जाते, जबकि चिल्लो के बच्चे स्वस्थ रहते। सियारन को इससे जलन होने लगी। जलन के कारण सियारन रानी अपनी बहन के बच्चों और उसके पति को मारने का प्रयास करने लगी, लेकिन वह सफल नहीं हो सकी। बाद में जब उसे अपनी भूल का एहसास हुआ तो उसने अपनी बहन से क्षमा मांगी। बहन के बताने पर उसने फिर से जितिया का व्रत विधान किया, जिससे उसके पुत्रों की लंबी आयु उसे प्राप्त हुई। जितिया व्रत की तीसरी कथा जो है वो महाभारत के युद्ध के समय भगवान श्री कृष्ण से जुड़ी हुई है। महाभारत युद्ध के समय अपने पिता की हत्या से नाराज हुए अश्वत्थामा ने पांडवों से बदला लेने की सोची। गुस्से में वह पांडवों के शिविर में घुस गए। वहां उस वक्त पांच लोग सो रहे थे। अश्वत्थामा को लगा कि ये पांच पांडव हैं। उन्होंने सोते हुए ही उन्हें मार डाला, लेकिन असल में वो पांच पांडव नहीं बल्कि द्रौपदी की पांच संतानें थीं। जब अर्जुन को ये बात पता चली तो उन्होंने अश्वत्थामा को बंदी बना करके उनकी दिव्य मणि छीन ली। इसके बाद अश्वत्थामा का गुस्सा और भी ज़्यादा बढ़ गया। तब उन्होंने बदला लेते हुए अर्जुन के पुत्र अभिमन्यु की पत्नी उत्तरा के गर्भ में पल रहे बच्चे को उनके गर्भ में ही नष्ट कर दिया। लेकिन भगवान श्री कृष्ण ने अपने पुण्य का फल उत्तरा की मृत संतान को देकर उसे फिर से जीवित कर दिया। इस तरह मरकर पुनः जीवित होने की वजह से इस बच्चे का जीवित पुत्रिका रखा गया। कहते हैं कि उस समय से बच्चे की लंबी उम्र की कामना करते हुए जितिया का व्रत रखे जाने की परंपरा शुरू हो गई। जय जीमूत भगवान। इस तरीके से जब कथा संपूर्ण हो जाती है तो जो भी हाथ में आपने अक्षत पुष्प लिए हैं उन्हें आप ऐसे पूजा में छोड़ दें, कुछ कलश के लोटे में डाल दें और प्रार्थना करें, क्षमा याचना करें और अपना पूजन संपूर्ण करें। फ्रेंड्स, जितिया का पूजन कैसे किया जाता है इसका वीडियो चैनल पे आ चुका है, आप देख सकते हैं। जितिया पूजन से संबंधित और बहुत सारे वीडियोस आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगे, आप उन सबको देख सकते हैं। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और अगर आज का ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी यूज़फुल लगा है, थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और कमेंट बॉक्स में जीमूतवाहन भगवान की जय आप अवश्य लिखना। जीमूतवाहन भगवान आप सभी की संतानों की सदैव रक्षा करें, इसी आशा के साथ मिलते हैं एक और वीडियो में।
तब तक के लिए जय जीमूतवाहन भगवान। आप सभी को जितिया पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं।